Hello dear students, welcome to the physics with electronics PATHSHALA। आज के इस वीडियो में हम लोग BSc 5th Semester Math का जो थर्ड पेपर है Differential Geometry, जिसका कोड है MAT303, उसके आंसर की को डिस्कस करेंगे। ये पेपर 8 जनवरी को गोरखपुर विश्वविद्यालय में कंडक्ट हुआ है। ओके, तो जो भी गोरखपुर विश्वविद्यालय या उससे एफिलिएटेड किसी भी कॉलेज के बच्चे हैं वो अपना पेपर निकाल लें और आंसर की को मैच करते हुए चलें। ठीक, डायरेक्ट मैं आंसर बताऊंगा, आप अपना पेपर खोल के उसको मैच करते हुए चलिएगा। ओके, देखिए जो स्क्रीन पर आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा है उसका फर्स्ट क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिए, सेकेंड नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। ओके, थर्ड नंबर क्वेश्चन का, थर्ड नंबर क्वेश्चन जो दिया है, थर्ड नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट होगा। फोर्थ नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, फाइव नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके, अगर सिक्स नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो सिक्स नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। क्लियर, सिक्स नंबर क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, सेवन नंबर क्वेश्चन का, सेवन नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, एर्थ नंबर क्वेश्चन की अगर बात किया जाए तो एर्थ नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो नाइन्थ नंबर क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, टेन नंबर क्वेश्चन का, टेन नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन जो होगा क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, टेन नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, इलेवन नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो इलेवन नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, इलेवन नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, फिर ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, जल्दी जल्दी मैं ऑप्शन पढ़ रहा हूँ तो एक बार आप भी अपने तरफ से देख लीजिएगा, अगर किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो प्लीज़ आप उसको ज़रूर कमेंट करिएगा। ठीक, मैं अपने क्वेश्चन को रीचेक कर लूँगा। ठीक, क्योंकि जल्दी जल्दी बोलने में हो सकता है कोई ऑप्शन मैं गलत बोल दूँ। ओके, तो जहाँ भी आपको डाउट हो आप कमेंट करिएगा, उसको रीचेक कर लिया जाएगा। ओके, तो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट है। ठीक, अब देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, डी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, सिमिलरली फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का भी क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन जो होगा, सॉरी फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, डी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, एटीन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो एटीन नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर नाइनटीन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो नाइनटीन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, नाइनटीन नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक ना, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, डी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ये दोनों रिलेशन क्या होते हैं, ट्रू होते हैं। ओके, अब देखिए ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, बी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, डी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर है ए वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। ओके, ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी जो होगा करेक्ट होगा। ओके, ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए ये डाउटफुल है, इस वजह से इसका मैं आंसर नहीं बता पाऊंगा। ठीक, आप इसका आंसर अगर जानते होंगे तो कमेंट करके उसको बताइएगा, उसको एक बार मैं चेक करूंगा। ओके, ये इसका आंसर मुझे नहीं मिल पाया। ठीक, तो ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन को मैं छोड़ रहा हूँ। ओके, अब देखिए थर्टी नंबर क्वेश्चन क्या है, थर्टी नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, फिर थर्टी वन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो थर्टी वन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन का जो सी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, थर्टी टू नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। ठीक, फिर थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का जो सी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन का देखिए, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का बात करें तो थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर बी है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। Okay, thirty six number question का ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट होगा। ठीक, देखिए थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन और जो थर्ड नंबर क्वेश्चन है दोनों लगभग सेम है। ठीक, दोनों का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, उसमें बी दे दिया टी की जगह, यहाँ पर क्या है टी दे दिया है। ठीक, क्लियर ना, तो दोनों का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। Okay, thirty seven number question की बात की जाए तो थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। Okay, thirty eight number question की अगर बात की जाए तो थर्टी एट नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट होगा। ओके, अब थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट होगा। ठीक, फोर्टी नंबर क्वेश्चन की बात की जाए तो फोर्टी नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी जो होगा करेक्ट होगा। Okay, forty one number question की बात की जाए तो फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट होगा। Okay, forty two number question का क्या होगा, फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। Okay, forty two number question का ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट होगा। ओके, फिर फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन की बात करें तो फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन जो होगा, सॉरी फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, अब फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक, फिर फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन की बात करें तो फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का डी नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। ओके, फिर अगर फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन की बात करें तो उसका ए नंबर ऑप्शन करेक्ट है। ठीक, फिर अगर फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन की बात करें तो फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का भी क्या होगा, बी नंबर ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट होगा। ठीक, फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। ओके, और फिफ्टी नंबर क्वेश्चन और जो लास्ट क्वेश्चन है इसका क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा। ओके, सी नंबर ऑप्शन जो होगा इसका करेक्ट होगा, किसका, फिफ्टी नंबर क्वेश्चन का। ठीक, तो इस तरीके से जो टोटल क्वेश्चन थे उसको मैं डिस्कस कर लिया हूँ, किसका क्या आंसर सही होगा। ठीक, अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन का कोई दूसरा आंसर होना चाहिए तो आप उसको कमेंट करके बताइए। Okay, thank you for watching.